दोस्तों नमस्कार, हमारे YouTube channel health fitness में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे बवासीर जैसी गंभीर बीमारियों के बारे में। बवासीर होने का कारण क्या है, बवासीर के जड़ से इलाज के बारे में आज आपसे बात करेंगे। कितना भी पुराना बवासीर हो आपका जड़ से खत्म हो जाएगा, मगर आप इस वीडियो पे पूरी तरीके से बने रहेंगे, स्किप नहीं करेंगे और ध्यान से देखेंगे, तभी आपको इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, इससे हमारे नई वीडियो के अपडेट या नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। अब आइए जानते हैं सबसे पहले बवासीर के कारण क्या होता है। सबसे पहले अगर आपके परिवार में माता-पिता को piles की समस्या है तो आपको बवासीर हो सकता है। इसका सबसे आम कारण है मल द्वार में दबाव का बढ़ना। इसके लिए भी बवासीर हो सकता है, क्योंकि आप शौच के समय ज़्यादा जोर लगाते हैं, आपको हमेशा कब्ज रहता है, ज़्यादा शरीर का वजन हो जाना या फिर आप बहुत ज़्यादा वजन उठाते हैं तो भी आपको बवासीर की समस्याएं हो सकती है। या तो आपके खान पीन में फाइबर मतलब रेशे की कमी के कारण भी बवासीर हो जाता है। ज़्यादातर महिलाओं को प्रेगनेंसी में भी piles की समस्या हो सकता है। बवासीर दो प्रकार के होते हैं। पहला जो होता है अंदरूनी में होता है बवासीर, और दूसरा जो होता है बाहरी बाहरी सतह पर होता है। बाहरी piles के लक्षण क्या-क्या है आइए जानते हैं। बाहरी piles में दर्द होना, शौच में खून आना, मल द्वार के आसपास खुजली होना, बाहर कुछ निकले होने का एहसास होना, सूजन होना। अगर इनमें खून जम जाए तो बहुत ज़्यादा दर्द भी होता है। दूसरा जो होता है अंदरूनी बवासीर में दर्द नहीं होता है। शौच में खून आना सबसे आम लक्षण है। जब आकार में बड़े हो जाते हैं तो शौच के समय दबाव के कारण बाहर आ जाता है और फिर अपने आप अंदर भी चला जाता है। बवासीर का यही कारण होते हैं। अगर ये समस्याएं किसी को एक बार हो जाता है तो फिर ये समस्याएं ठीक होने होने वाली नहीं है। अंग्रेजी दवा में डॉक्टर के पास जब तक दवा चलेगा, डॉक्टर जब तक दवा चलाएगा तब तक आपको सिर्फ और सिर्फ राहत मिलेगा। एलोपैथ दवा जब तक आप खाते रहेंगे तब तक आपको राहत मिलता रहेगा और उसके बाद ज़्यादा दिन तक दवा चलाने के बाद डॉक्टर आपको ऑपरेशन के लिए बोल देते हैं। मगर ऑपरेशन के बाद भी कुछ समय के बाद फिर बवासीर की समस्याएं उभर जाता है। मगर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बवासीर से परेशान हैं और बवासीर को हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एस्क्लेपियस वेलनेस के तीन आयुर्वेद प्रोडक्ट प्रयोग करते हैं तो आपका बवासीर हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। आप इस बवासीर से निजात पा सकते हैं। एस्क्लेपियस वेलनेस का जो सबसे पहला प्रोडक्ट है इमोनोडाग्रस, और जो दूसरा प्रोडक्ट है Pilodoc Ras, और तीसरा जो प्रोडक्ट है त्रिफला रस। अगर आप ये तीनों प्रोडक्ट को लगातार यूज़ करते हैं तो ये piles की समस्या, बवासीर की समस्याएं, अगर आप ये तीनों प्रोडक्ट लगातार चार महीने तक यूज़ करते हैं तो कितना भी पुराना बवासीर की समस्याएं हैं, आप इस तीन प्रोडक्ट से ठीक हो जाएंगे। आज इस प्रोडक्ट से लाखों लोगों के रिजल्ट मिला है और लाखों लोगों ने अपनी बवासीर को ठीक किया है। अगर आप इन मर्ज से ग्रसित हैं, बवासीर से परेशान हैं, तो आप एक बार ये एस्क्लेपियस वेलनेस का प्रोडक्ट, तीन प्रोडक्ट आप यूज़ करके आप खुद रिजल्ट पा सकते हैं। आप इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दिया है, आप संपर्क कर सकते हैं इन तीनों प्रोडक्ट के बारे में। मगर इन तीनों को प्रोडक्ट के यूज़ करते समय आपको परहेज करना अति आवश्यक होता है। परहेज इसका क्या-क्या है? आपको तली भुनी चीज़ें नहीं खानी है, मसाला चीज़ नहीं खाना है, खट्टे चीज़ें नहीं खानी है और मार्केट का फास्ट फूड, जंक फूड आपको नहीं लेना है। सबसे ज़्यादा आपको खट्टे में कोई भी सामान आपको यूज़ नहीं करना है। और इस प्रोडक्ट को लेने से साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, आइए जानते हैं इसके बारे में। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है क्योंकि यह आयुर्वेद प्रोडक्ट है, आयुर्वेद में कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।